Hello, good morning students, welcome back to ApexInstituteOfCommerce. I am Meena. आज मैं आपको चैप्टर फोर कराने जा रही हूँ और चैप्टर का नेम है methods of calculating national income. ये न्यूमेरिकल बेस्ड चैप्टर है, सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन बोर्ड्स में आता है और नेशनल इनकम को निकालने के थ्री मेथड्स हैं, income method, expenditure method and ValueAddedMethod. और आज हम करेंगे ValueAddedMethod के बारे में। आपने पीछे एक टॉपिक लिया था सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। उस सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में हमारी थ्री फेजेस थी। फर्स्ट फेज थी प्रोडक्शन। प्रोडक्शन करते टाइम जो भी वैल्यू एडिशन होता है उस वैल्यू एडिशन के अकॉर्डिंग जो नेशनल इनकम आती है वो आज हम निकालना सीखेंगे। सेकेंड स्टेज है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। इनकम किस में डिस्ट्रीब्यूट होती थी? फैक्टर्स के अंदर, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के अंदर। तो वो मेथड होता है हमारा इनकम मेथड। थर्ड होता है कि जब वो इनकम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को मिलती थी, हाउस होल्ड को मिलती थी, वो इनकम फाइनल गुड्स पे जाके स्पेंड कर देते थे। उस मेथड से जो हमारी नेशनल इनकम निकलती है उसको बोलते हैं हम फाइनल एक्सपेंडिचर मेथड। ठीक है, तो आज हम करेंगे ValueAddedMethod के बारे में। Let's start ValueAddedMethod. सबसे पहले तो आपको इसके अदर्स नेम के बारे में पता होना चाहिए। वैल्यू एडेड बोलते किसको हैं। वैल्यू एडेड के नाम और भी हैं, क्योंकि ये मेथड प्रोडक्शन से रिलेटेड है, क्योंकि प्रोडक्शन करेंगे तभी वैल्यू एडिशन होगा, इसलिए इसको ProductMethod भी करते हैं। और प्रोडक्शन कहाँ होता है? इंडस्ट्रीज में होता है, इसलिए इसका नाम इंडस्ट्रियल ओरिजिन मेथड भी हुआ। और एक और नेम आता है इसका, क्योंकि जब हम प्रोडक्शन करते हैं तो हमें आउटपुट मिलती है, इनपुट हम लगाते हैं और रिजल्ट हमें मिलता है आउटपुट, तो इसलिए इस मेथड का एक नाम नेट आउटपुट मेथड भी है। अब चलते हैं डिटेल में कि ये मेथड क्या होता है, कैसे इनकम को निकाला जाता है। तो सबसे पहले आता है नेम आया इसमें वैल्यू एडेड। सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे वैल्यू एडेड कैसे निकालते हैं। वैल्यू एडेड, वैल्यू एडेड जो होती है आपकी, जितनी भी आउटपुट आप करते हो, कि सपोज करो आपका, आपका शोरूम है, शोरूम मत लगाओ, आप लगाओ आपकी एक फैक्ट्री है कपड़ा बनाने की, या आपकी फैक्ट्री है शूज़ बनाने की। शूज़ बनाने के लिए आपने कुछ रॉ मटेरियल यूज़ किया होगा, ठीक है। और लेकिन यहाँ ध्यान रखना है जो इनपुट्स लेनी है, हमने इनपुट्स कौन सी लेनी है, इनपुट्स में हमने फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं लेने, जो रॉ मटेरियल यूज़ होता है वो हमने लेना है। तो इनपुट्स में क्या आ जाएगा, रॉ मटेरियल।
तो आपको ध्यान रखना है कि दो इनपुट्स होती हैं, एक होती है फैक्टर इनपुट्स और एक होती है non factor inputs. Factor inputs में चार मेथड आते हैं, सॉरी चार फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन आते हैं, land, labour, capital and entrepreneurship. और नॉन फैक्टर इनपुट्स में आता है रॉ मटेरियल, जो डायरेक्टली उस मटेरियल को बनाने में यूज होता है। तो इनपुट जो हमें हम लगाते हैं उस इनपुट से जो आउटपुट होती है उन दोनों के बीच का डिफरेंस होता है वैल्यू एडेड। मीन्स हमने 800 की इनपुट लगा के 1000 रुपीस का गुड्स तैयार करते हैं, तो हमने वैल्यू एडिशन कितना किया, ओनली 200। तो हमने वैल्यू एडेड फाइंड आउट करनी है। सबसे पहले value of output minus intermediate cost, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट तो आपको बता ही दिया, इंटरमीडिएट कॉस्ट को ही हम क्या बोलते हैं, इनपुट्स बोलते हैं। तो इनपुट्स तो आपको इजीली लर्न हो जाएगा क्योंकि जब आप कंप्यूटर में डाटा डालते हो वो आपका इनपुट होता है और जो आपको रिजल्ट मिलते हैं वो क्या होता है, आउटपुट होता है। नेक्स्ट आता है आपका, अब वैल्यू ऑफ आउटपुट कैसे निकालते हैं, वैल्यू ऑफ आउटपुट होती क्या है। मीन्स वैल्यू ऑफ आउटपुट का मतलब होता है कि जितनी प्रोडक्शन आपने ड्यूरिंग द ईयर की, ठीक है, जितना भी आप गुड्स प्रोड्यूस करते हो ड्यूरिंग द ईयर वो कहलाती है वैल्यू ऑफ आउटपुट। अब क्वेश्चन ये आता है कि वैल्यू ऑफ आउटपुट हमने कितना प्रोड्यूस किया, इसको फाइंड आउट कैसे करेंगे। आपको पता है कि जब आप प्रोडक्शन करते हो, लेकिन कुछ स्टॉक ऐसा भी होता है कि जो आपका लास्ट ईयर का क्या हो, क्लोजिंग स्टॉक पड़ा हो, जो लास्ट ईयर का क्लोजिंग स्टॉक है वो इस साल आपका ओपनिंग बन गया, ठीक है। ठीक इसी तरह से इस साल के एंड में भी आपका क्या बचेगा, कुछ स्टॉक बचेगा, यानी कि आपके पास ओपनिंग स्टॉक भी होगा, क्लोजिंग स्टॉक भी होगा और कुछ गुड्स आपने सेल कर दिए होंगे, राइट। तो अगर हम सेल्स में से ओपनिंग को माइनस कर दें और क्लोजिंग स्टॉक को ऐड कर दें तो आपकी क्या आ जाती है, वैल्यू ऑफ आउटपुट। अब हमने ओपनिंग को माइनस क्यों किया, ओपनिंग माइनस इसलिए किया क्योंकि वो प्रोड्यूस इस साल नहीं हुए, वो लास्ट ईयर प्रोड्यूस किए थे, वो हमने बेचे ज़रूर हैं लेकिन वो उनकी प्रोडक्शन जो हुई थी वो लास्ट ईयर हुई थी। और क्लोजिंग स्टॉक इसलिए ऐड किए क्योंकि वो इस ईयर की प्रोडक्शन है और हमने आउटपुट में जितने भी गुड्स प्रोड्यूस हुए इस साल वो सभी लेने हैं। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट कैसे फाइंड आउट होगी? Value of output is equal to sales plus delta stock. Delta stock का मतलब क्या हुआ, closing stock minus opening stock. अब ये जो फॉर्मूला अप्लाई होगा ये कब होगा, जब आपके पास कुछ स्टॉक अनसोल्ड रह जाता है। सपोज करो आप जितना गुड्स बनाते हो, जितने गुड्स प्रिपेयर करते हो, सारे के सारे सेल कर देते हो, तो आपके पास क्लोजिंग स्टॉक भी नहीं होगा, ओपनिंग स्टॉक भी नहीं होगा, तो आपकी जो आउटपुट आएगी वो किसके इक्वल आएगी, सेल्स के इक्वल आएगी, राइट। तो इसमें क्या आ जाएगा, if entire output is sold the value of output is equal to sales. तो वैल्यू ऑफ आउटपुट निकालने के दो मेथड्स हुए। अगर आपके पास कुछ स्टॉक अनसोल्ड रह जाता है, मतलब कुछ गुड्स अनसोल्ड रह जाते हैं, तो हम निकालेंगे sales plus closing stock minus opening stock, और closing stock minus opening stock को हम चेंज इन स्टॉक भी बोलते हैं, मीन्स डेल्टा स्टॉक। अगर आपके पास कुछ भी अनसोल्ड नहीं रहता है तो आपकी आउटपुट होंगी इज इक्वल टू सेल्स। तो नेक्स्ट आता है आपके पास, आपने वैल्यू एडेड में फॉर्मूला अप्लाई किया था value of output minus intermediate consumption. Value of output हमने कर लिया, अब करते हैं इंटरमीडिएट कंजम्पशन क्या होती है। ऑलरेडी हम इसके बारे में पढ़ चुके हैं। इंटरमीडिएट गुड्स आपने सुना था कि जो गुड्स प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज किए जाते हैं एज ए रॉ मटेरियल, वो क्या होते हैं, इंटरमीडिएट कंजम्पशन होती है। तो जितना भी हमने रॉ मटेरियल यूज़ किया वो हमारा किस में आ जाएगा, इंटरमीडिएट कंजम्पशन में। तो intermediate consumption is equal to value of inputs. और यहाँ मैंने आपको बताया इनपुट्स का मतलब कौन सा लेना है, नॉन फैक्टर इनपुट्स लेने हैं, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन नहीं लेने, like raw material used in the process of production. अब वैल्यू एडिशन के फाइंड आउट करने के लिए काफ़ी सारी स्टेजेस होती हैं, क्योंकि एक पर्सन जो है गुड्स बनाने में हेल्प नहीं करता, कई सारे प्रोड्यूसर मिलकर किसी चीज़ को प्रिपेयर करते हैं। जैसे अब आप ये सोचो बेकरी वाला ब्रेड कैसे बनाता है, मतलब केक कैसे बनाता है, तो उसकी बहुत सारी प्रोसेस है। पहले फार्मर क्या करेगा, ग्रेन ग्रो करेगा, अनाज बोएगा, उस अनाज को फ्लोर मिल वाला क्या करेगा, उसको आटे में कन्वर्ट करेगा, फ्लोर में कन्वर्ट करेगा, वो फ्लोर फिर जाएगा बेकरी वाले के पास, बेकरी वाला उसको ब्रेड में या केक में कन्वर्ट कर देगा, फिर वो केक जाएँगे शॉपकीपर के पास, शॉपकीपर उसको कस्टमर को सेल कर देगा। तो कई सारी फेजेस से क्रॉस होकर ही वैल्यू एडिशन कंप्लीट होती है, मीन्स फाइनल गुड्स तैयार होते हैं। तो वो फेसेस यानी कि हम National Income कैसे निकालते हैं, वैल्यू एडिशन कैसे निकालते हैं, उसको हम टेबल की हेल्प से करेंगे। फार्मर, फार्मर ने कितने के गुड्स प्रोड्यूस किए, 600 के, यानी कि 600 का उसने क्या प्रोड्यूस किया, अनाज बोया। उसने 600 अनाज को बोने के लिए क्या यूज़ की, फर्टिलाइजर, मैन्योर, छोटे छोटे मतलब सीड्स, वो सब यूज़ किए। इट मीन्स उसने जो एडिशन किया उसने कितने की वैल्यू इंक्रीज की, 200 की इनपुट, इनपुट यूज़ की और 600 का आउटपुट बनाया। तो आउटपुट का फॉर्म, आउटपुट में से अगर आप इनपुट माइनस कर देते हैं तो आपकी क्या आ जाती है, वैल्यू एडिशन। तो उसने वैल्यू एडिशन किया रुपीज़ 400 के इक्वल। अब यही 400 रुपीज़ का जो वैल्यू एडिशन था उसने अपने अनाज को ये उसके लिए क्या हो गया, ये 400 की जो अमाउंट है ये उसके लिए क्या हो गई, फाइनल हो गई। उसने इसको किसको बेच दिया, उसने इस अनाज को किसको बेच दिया, फ्लोर मिल वाले को बेच दिया। किसको बेच दिया, फ्लोर मिल वाले को बेचा। लेकिन वो 400 का बना के 400 में तो नहीं बेचेगा, कितने में बेचेगा वो, 600 में बेचेगा। उसने उसको किस में बेच दिया, 600 में फ्लोर मिल वाले को बेच दिया। फ्लोर मिल वाले ने उसके अंदर और एडिशन किया, यानी कि अनाज को आटे में चेंज कर दिया। वो उसकी कितने में रेडी हो गई, वो रेडी हो गई उसकी 800 में। अब 800 की चीज़ उसने क्या करी, आगे किसी और को सेल कर दी। मतलब हर कोई थोड़ा-थोड़ा प्रॉफिट अर्न करता रहा और आगे सेल करते रहे। यहाँ हमने टेबल से ही देखा कि एक पर्सन जितनी भी आउटपुट करता है वो उसके लिए फाइनल गुड्स है और किसी दूसरे के लिए वो क्या है, रॉ मटेरियल का काम करते हैं। तो इन सभी प्रोसेस में जितना भी टोटल वैल्यू एडिशन हुआ वो सब क्या कहलाता है, वो आपका कहलाता है वैल्यू एडिशन। तो वैल्यू एडिशन कितनी हुई, फर्स्ट चीज में 400, सेकंड में 200, थर्ड में भी 200 एंड फोर्थ में भी 200। तो ये आपका आ गया 1000 रुपीस। तो अब इसके बाद बात आती है कि, अ, प्रोड्यूसिंग यूनिट्स कई होती हैं, तो एक यूनिट से दूसरी यूनिट में गए, दूसरी यूनिट से तीसरी यूनिट में गए, तो गुड्स को, जो गुड्स एक के लिए क्या थे फाइनल थे, वही गुड्स दूसरे के लिए क्या थे, रॉ मटेरियल का काम कर रहे थे। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये आई, हर किसी ने फाइनल गुड्स मानकर उनको क्या मान लिया कि ये हमारी वैल्यू एडिशन है। और इस वजह से क्या हुआ, देखिए यहाँ पे, इस वजह से क्या हुआ कि ये जो इनपुट्स थी ये 200 रुपीज़ इसमें ऐड है, ये 600 रुपीज़ इसमें ऐड है, ये 800 रुपीज़ इसके अंदर ऐड हैं। ठीक है, तो इन सब ने क्या कहा कि ये हमारे फाइनल गुड्स हैं। ठीक है, उन सबने क्या कहा, ये हमारे फाइनल गुड्स हैं। उन सबने अपने अपने लेवल पे उनको फाइनल गुड्स कंसीडर करके क्या कर ली, नेशनल इनकम फाइंड आउट कर ली। लेकिन क्या हुआ, ये उन्होंने यहाँ भी ऐड कर लिया और ये भी काउंट हो गए। तो इससे प्रॉब्लम क्या हुई, नेशनल इनकम के अंदर एक गुड्स की वैल्यू दो बार काउंट हो गई। इस प्रॉब्लम को बोलते हैं हम प्रॉब्लम ऑफ डबल काउंटिंग। और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के दो मेथड हैं कि हम इस प्रॉब्लम्स को अवॉइड कैसे कर सकते हैं। फर्स्ट मेथड है आपका final output method. Second method है इसमें नेट ValueAddedMethod।
तो जब हम अगर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो हमें ये बात ध्यान रखनी पड़ेगी, या तो हम फाइनल आउटपुट लें, और फाइनल आउटपुट कौन सी होगी आपकी, थाउजेंड रुपीज़ होगी। सेकेंड मेथड है कि आप नेट ValueAddedMethod से लें, और net value added, net ValueAddedMethod में हम क्या कर सकते हैं, हम कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करें, आउटपुट में से क्या माइनस करें, इनपुट माइनस करें, क्योंकि फाइनल आउटपुट आपकी ये है ना कि ये, इसके अंदर इनपुट्स ऐड हैं। तो आप दो मेथड्स को यूज़ करके, दोनों में से किसी एक को यूज़ करके आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो value of output minus intermediate कर देते हैं तो भी आपकी नेशनल इनकम फाइंड आउट आ जाएगी, या आप डायरेक्टली क्या करें, वैल्यू एडिड को ऐड कर दें तो भी आपकी नेशनल इनकम फाइंड आउट हो जाएगी और आपकी problem of double counting solve हो जाएगी। अब देखिए, जब हम इस मेथड से वैल्यू एडेड फाइंड आउट करते हैं उसको हम बोलते क्या हैं, जीडीपी एट एमपी बोलते हैं। जब हम वैल्यू एडिशन मेथड का यूज़ करके ग्रॉस और वैल्यू एडेड को ऐड करते हैं ऑल सेक्टर्स की, ऑल सेक्टर्स मैंने आपको बताया तीन सेक्टर होते हैं, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी और टेरिशरी सेक्टर, या फिर ऑल यूनिट्स की ऐड करके हम जो ग्रॉस वैल्यू फाइंड आउट करेंगे उसको हम क्या बोलेंगे, जीडीपी एट एमपी। लेकिन आपको फाइंड आउट क्या करना है, आपको फाइंड आउट करना है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम को क्या बोलते हैं, NNP at FC. National income का मतलब क्या होता है, एनएनपी एट एफसी। तो पहले आप वैल्यू एडिशन का यूज करके GDP at MP find out करेंगे, gross value added by producing sector, यहाँ पे है sorry primary sector, primary, gross value added by secondary sector, and third आता है gross value added by tertiary sector. अब तीनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, GDP at MP means gross domestic product at market price. अब आपको जाना है एनएनपी एट एफसी पे, तो आपको जी से एन पे जाना है। प्रीवियस लेक्चर में हमने आपको बताया था कि ग्रॉस से नेट पे कैसे जाते हैं। ग्रॉस के अंदर डेप्रिसिएशन ऐड है तो हम डेप्रिसिएशन को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। डेप्रिसिएशन क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो आप कहाँ पे आ गए, नेट पे आ गए। अब आपको कहाँ जाना है, डी से एन पर जाना है। डी मतलब domestic, N means national. Domestic से नेशनल पे कैसे जाते हैं? डोमेस्टिक से नेशनल पे जाने के लिए हम एन एफ आई ए को ऐड कर देते हैं। N F I A means net factor income from abroad. तो आपने क्या कर दिया, net factor income from abroad को ऐड कर दिया। अब यहाँ आपके पास एमपी है, लेकिन आपको जाना कहाँ पे है, एफसी पर जाना है। मीन्स एमपी में एनआईटी ऐड होते हैं, एफसी में ऐड नहीं होते। तो आपको एफसी फाइंड आउट करनी है तो एनआईटी को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। तो एनआईटी क्या हो जाएंगे, माइनस, और आपके पास क्या आ जाएगी, नेशनल इनकम। ठीक है, तो इस मेथड से, वैल्यू एडिशन मेथड से जो नेशनल इनकम फाइंड आउट होती है उसका ये प्रोसेस है। अब इसी क्वेश्चन को, इसी मेथड को हम एक एग्जांपल की हेल्प से करेंगे। एग्जाम्पल है आपका वैल्यू ऑफ आउटपुट गिवन है, value of intermediate purchases given है, indirect taxes, consumption of fixed capital, factor income received by residents from rest of the world, यानी कि रेजिडेंट्स मतलब जो हमारी कंट्री के लोग हैं, टेम्परेरी कहाँ गए, फॉरेन में गए, वहाँ से इनकम अर्न करके आए, और factor income paid to non residents. ठीक इसी तरह से नॉन रेजिडेंट्स मीन्स फॉरेन के लोगों ने हमारी कंट्री से अर्न की। और सब्सिडीज गिवन है आपको। सबसे पहले आप फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। फॉर्मूले में क्या आता है, gross value added by all sector, और वैल्यू एडिड का फॉर्मूला है value of output minus intermediate consumption. तो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, value addition, value of output minus intermediate consumption. ठीक है, ये आपकी आ जाएगी वैल्यू एडिशन। अब देखिए आप वैल्यू ऑफ आउटपुट आपको कितना दे रखा है, वैल्यू ऑफ आउटपुट आपको तीनों सेक्टर का दे रखा है, 800, 200 एंड 300। तो वैल्यू ऑफ आउटपुट आपकी आ जाएगी, यहाँ पे आप ये लिखोगे जीडीपी एट एमपी, क्योंकि वैल्यू एडिशन आपको बताया था किसके इक्वल होती है, उसको हम ग्रॉस वैल्यू एडेड भी बोलते हैं या फिर हम बोलते हैं उसको जीडीपी एट एमपी। तो जीडीपी एट एमपी आपका आ जाएगा value of output minus intermediate consumption से। आउटपुट आपकी है 800 प्लस 200 एंड प्लस 300।
ठीक है, नेक्स्ट आता है आपके पास इंटरमीडिएट कंजम्पशन। इंटरमीडिएट कंजम्पशन आपकी गिवन है, प्राइमरी की 400, सेकेंडरी की 100 एंड 50 है टेरिशरी की। तो आप माइनस करेंगे इसको, minus four hundred minus plus hundred and plus fifty. इन तीनों को क्योंकि सब्ट्रैक्ट करना है तो हम ब्रैकेट में हम राइट करके भी लिख सकते हैं या इसको सेपरेट भी माइनस कर सकते हैं। अब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका आता है 1300 माइनस फाइव हंड्रेड फिफ्टी, तो ये आपका आ गया 750। जीडीपी एट एमपी निकल आया आपका। अब आपको क्या निकालना है, NNP at FC, NNP at FC, NNP at FC निकालना है तो आप क्या करेंगे, GDP at MP minus depreciation, G से एन पे आ गए। अब आपको जाना है डोमेस्टिक से नेशनल पे, मीन्स आपको एनएफआईए क्या करनी है, ऐड करनी है। NFIA means net factor income from abroad. और आपको एमपी से एफसी पर जाना है, तो एमपी से एफसी पर जाने के लिए आपको क्या करना है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस करना है। तो NIT means net indirect taxes. अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, 750 डेप्रिसिएशन है आपका 80 means consumption of fixed capital. Fixed capital को जो यूज करते हैं उसी को हम बोलते हैं depreciation. Net factor income from abroad, from वाली ऐड करेंगे और टू वाली माइनस करेंगे। फ्रॉम मतलब जो फॉरेन से इनकम हुई वो 10 है और जो हमने उनको पे की फॉरेन के लोगों को वो कितनी है आपकी 20। तो क्या लिखोगे, प्लस 10 माइनस 20। ठीक है, उसके बाद आपको आ जाएगा net indirect taxes. Net indirect taxes कौन से हुए आपके, आप इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी को बोलते हो आप नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। तो वो आपके कितने हैं, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस आपके हो गए 50 माइनस 50 माइनस के 20। सॉल्व करेंगे इसको, 670 प्लस 670 प्लस ब्रैकेट में आ गया आपका माइनस टेन माइनस, सॉल्व किया इसको आया आपका 30। अब इसको सॉल्व करेंगे 670 माइनस टेन माइनस थर्टी। अब 670 में से 40 माइनस होंगे तो आपका आ जाएगा 630। तो स्टूडेंट्स ये हुआ आपका आज का मेथड। मेथड है आपका net ValueAddedMethod means value addition method. इसी को आप क्या बोलते हैं, ProductMethod and industrial origin method. तो आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, डाउट्स को कमेंट सेक्शन में लें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स।